नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत्य श्री अकाल। मैं सूरज कुमार झा और आप देख रहे हैं बिहार दैनिक न्यूज़ चैनल। अभी हम मौजूद हैं खगड़िया जिला के ओलापुर गंगौर प्रांत पंचायत के वार्ड नंबर छः में और आज जो है हम आपको दिखाने वाले हैं सड़क की दुर्दशा। और यहाँ हम आपको बता दें, इस पे हम कई बार चर्चा कर कर चुके हैं और न्यूज़ पे पहली बार इस वीडियो को दे रहे हैं। आपको बता दें जो लगभग पिछला पंद्रह साल से, पीछे का जो पंद्रह साल है उस समय से यह रोड की स्थिति है। जिस रोड पे हम अभी खड़े हैं वह रोड वार्ड नंबर छः का सड़क है और इस पे पहले सड़क बना हुआ था, लेकिन किसी कारण से यहाँ पे सड़क का मरम्मतीकरण करने के कारण रोड को उखाड़ा गया, दोबारा इस पे कार्य नहीं हो पाया है। और गांव के अ, मतलब जितने भी मतलब कई प्रतिनिधि बदले आए गए, मुखिया प्रतिनिधि बने, नेता बने, अब नेता बदले भी, परिवर्तन भी हुआ, लेकिन सड़क की जो है दुर्दशा वही रही है, वही स्थिति है। तो हम तो सबसे पहले अपने कैमरामैन अविनाश कुमार को कहेंगे जो हमारे सड़क की जो दुर्दशा है पहले वो दिखाएं। पिछले 20 साल से ये सड़क की यही स्थिति है। आज हमारे साथ बहुत से ग्रामीण व्यक्ति जुड़े हुए हैं और इस पे चर्चा करेंगे जो क्यों नहीं बन रही है सड़क और क्या दिक्कत आ रही है। पिछली बार जब हमने वीडियो बनाया था फेसबुक पे लाइव होके 32 मिनट का मेरा वीडियो था, तो उस समय हमारे गांव के प्रतिनिधि आए थे, कोई जेई साहब को साथ में लाए थे, रोड को नाप के लेके गए थे। तो उस समय बाढ़ का कारण था और मिट्टी नहीं मिल रही थी, तो उन्होंने हमको आश्वासन दिया था जो मिट्टी मिलेगी और मिट्टी हमारे पास उपलब्ध होती है तो इस रोड पे कार्य होगा। किस कारण से अब कार्य बंद है, इस इस जानकारी को पाने के लिए हम यहाँ पे हैं। तो हम सबसे पहले हमारे साथ एक बुजुर्ग व्यक्ति हैं और इनका नाम बालेश्वर प्रसाद सिंह जी है, जिनका कि मकान इसी रोड में है और इनसे जानते हैं जो कब से, चचा कब से ये रोड की स्थिति ऐसी है और क्यों नहीं बन रही है ये रोड, क्या दिक्कत है?
ठीक है।
इसको छोड़ दीजिए, आप बोलिए जो कब से ये रोड इतना दिन, कितना दिन से पड़ा हो?
हाँ ये तो बहुत दिन से पड़ा हुआ है।
हाँ, तो क्यों नहीं बन रहा है ये रोड?
अब हाँ कहते हैं हमार रोड है।
हाँ, कौन के, हाँ तो, तो जो भी है मतलब, हाँ क्या, हाँ क्या,
सीधा बात ये हमारा रोड है। कह रहे हैं।
बाँध के सिफिल में है।
हाँ बांध के सिफिल में है।
हाँ।
आ, पहले से यहाँ रोड बना हुआ था, ये रोड बना हुआ था कि नहीं बना?
हाँ रोड बना हुआ था।
आ, तो फिर क्यों नहीं बन रहा है रोड? हाँ
और रोड पहले से बना हुआ था, जोगिंदर बाबू इस रोड को बनवाए थे, लेकिन अब जो है ये रोड को ईंट उठाकर अपना छत वाले घेरवाए और आज देखिए देखिए क्या हो रहा है, रोड नहीं बन रहा है।
जी।
भादौ महीना में लोग आने जाने में बहुत दिक्कत होता है। इधर घाट का रास्ता है और घाट आर पार जाने होने में बहुत मुसीबत का सामना करना पड़ता है। बुझलिए।
बहुत दिक्कत का सामना पर, करना पड़ता है ग्रामीणों को। आपको बता दें जो ये जो मार्ग है, अब मुख्य मार्ग है, जब आपको नदी इधर साइड में नदी पड़ता है, घाट पड़ता है, जो कि बिशनपुर के तरफ तेतरी डंडारी जाती है, एक घाट इधर चक्की पार्क के तरफ जाती है, तो मुख्य मार्ग हो जाता है। जब कोई रेलवे स्टेशन से उतर के आता है तो इसी मार्ग से घाट टप के अपने गाँव जाता है। तो ये दिक्कत है। और सबसे बड़ी दिक्कत ये है जो इस गाँव के, इस पंचायत के जितने भी प्रतिनिधि हैं, आ, दिल पे ना लें, अपने आप पे ना लें, लेकिन समाज के विकास से ज़्यादा उनका विकास होता है। तो हम उनको यही कहेंगे जो समाज के हित के, समाज के विकास के कार्य को ध्यान में रखें और उस पे ध्यान दें। हमारे साथ इस रोड के युवा भी हैं और आपको बता दें, जब इस रोड में कोई नहीं था, कुछ नहीं था, तो रोड बन बना हुआ था। जब मकान बना, पाँच दस आदमी का घर बना, तो उसके बाद जो है इस रोड की ये स्थिति है। क्या दिक्कत है, ये रोड क्यों नहीं बन रही है, कितना परेशानी होता है इस रोड के कारण से?
जी दिक्कत ही नहीं, दिक्कत तो दिक्कत ही है। हर बार नेताएँ आते हैं अलग अलग नेताएँ आते हैं, वादाएँ हज़ार करते हैं। वादा करते हैं कि आज नहीं कल, आज कल में रोड, ये पंद्रह साल बचपन गुजर गया ये रोड को देखते देखते रोड ऐसे का ऐसा ही है और इसकी रोड की स्थिति और बद से बदतर होते जा रही है। देखते हैं यहाँ पे रोड इस हालात में है कि जो बड़ बुजुर्ग होते हैं बारिश के मौसम में तो वो घर से बाहर तक नहीं निकल पाते हैं। बार बारिश के मौसम में रोड में रोड पे इतना इतना पानी भर जाता है, गड्ढे में पानी भर जाता है। रोड पे जाने लायक, आने जाने लायक स्थिति नहीं होता है। और यहाँ पे हम आने जाने की बात नहीं है, यहाँ से यातायात की साधन भी बहुत सारी होती है, पर लोग यहाँ से पकड़ नहीं पाते हैं, हमें रोड पे जाना पड़ता है। और रोड पे हम बारिश के महीने में दो तीन महीना तक तो हम बाहर नहीं निकल पाते हैं घर से।
अब क्यों अड़चन हो रही है, कहाँ से अड़चन हो रही है, क्या कारण है अड़चन का, वो हमारे प्रतिनिधि बैठ के इसको सॉल्व करें, इस रोड को बनाए। और इस वीडियो को हम आपको बता दें, जो इस वीडियो को लेके इस बार हम हमारे जो डीएम पर डीएम है या बीडीओ है, सीओ है, जहां भी हमको जाना पड़ेगा, या हमारे विधायक, हमारे विधायक जी श्री राम वृक्ष सदा जी जो नवनिर्वाचित विधायक हैं, हम उनके पास भी जाएंगे और उनको ये स्थिति दिखाएंगे, इस रोड की स्थिति दिखाएंगे और हम उनसे चर्चा करेंगे जो क्यों नहीं बन रही है। क्या यही विकास है बिहार की? अगर सरकार बोलती है जो हमने बिहार में विकास किया, तो यही विकास है, यही अवरुद्ध विकास है उनका, विकलांग विकास इसको बोला जाए। आ, पूरा रोड सड़क हर एक गाँव में, हर एक घर में, अगल बगल के पंचायत में आप जाएं तो मतलब छोटा से छोटा जगह में रोड बना हुआ है। लेकिन जो गंगौर का यह वार्ड नंबर छः का जो है पिछले 20 साल से यही स्थिति है, इस पे हम चर्चा करेंगे। और हमारे साथ जुड़ रहे हैं श्री गौरी शंकर जी सिंह जी हैं, उनसे जानते हैं जो क्यों नहीं बन रहा है, क्या करते हैं यहाँ के प्रतिनिधि, किस कार्य में लिप्त हैं जो इस रोड पे उनका ध्यान नहीं जा रहा है।
सबको सबका ध्यान है लेकिन ये रोड का जो है किसी को जो है सो ध्यान नहीं है। वो जवाहर रोज़गार के योजना के तहत यह रोड बना हुआ था और उसके बाद जा कर के कोई गुंडा तत्व जो है सो इसको उखाड़ दिया और उसके बाद जो है सो बनने के लिए उसके बाद बनने में ऑब्जेक्शन कर दिया है। और क्या कहेंगे, इस गाँव का गुंडा एलिमेंट जो है सो इस रोड को बनने के लिए नहीं देता है।
तो इसमें सबसे बड़ी समस्या आ रही है जो यहाँ के जो स्थानीय आदमी हैं वो अड़चन करते हैं और कई बात सामने आती है निकल के जो ये रोड मेरा है या किन्हीं का भी हो, तो हम आपको बता दें जो हमको वो आके ये बताए जो गंगौर का, गंगौर पंचायत के या किसी भी पंचायत के कौन से सड़क किसी के मतलब सरकारी ज़मीन पे बनी है। सभी जगह कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी का तो ज़मीन गया है। तो हमको अगर यहाँ मेरा ज़मीन नहीं जा रहा है, अगर हमारा यहाँ ज़मीन नहीं जा रहा है तो इससे पीछे जो सड़क है उसमें तो हमारी ज़मीन गई है, तो क्या उसका मुआवजा सरकार हमको दी है? आ, हमारा सीधा सवाल सरकार से है। आपको बता दें, जब इस रोड में कोई नहीं था, कुछ नहीं था तो रोड बन बना हुआ था। जब मकान बना, पाँच दस आदमी का घर बना, तो उसके बाद जो है इस रोड की ये स्थिति है। अब क्यों अड़चन हो रही है, कहाँ से अड़चन हो रही है, क्या कारण है अड़चन का, वो हमारे प्रतिनिधि बैठ के इसको सॉल्व करें, इस रोड को बनाए। और इस वीडियो को हम आपको बता दें, जो इस वीडियो को लेके इस बार हम हमारे जो डीएम पर डीएम है या बीडीओ है, सीओ है, जहां भी हमको जाना पड़ेगा, या हमारे विधायक, हमारे विधायक जी श्री राम वृक्ष सदा जी जो नवनिर्वाचित विधायक हैं, हम उनके पास भी जाएंगे और उनको ये स्थिति दिखाएंगे, इस रोड की स्थिति दिखाएंगे और हम उनसे चर्चा करेंगे जो क्यों नहीं बन रही है। क्या यही विकास है बिहार की? अगर सरकार बोलती है जो हमने बिहार में विकास किया तो यही विकास है, यही अवरुद्ध विकास है उनका, विकलांग विकास इसको बोला जाए। आ, पूरा रोड सड़क हर एक गांव में, हर एक घर में, अगल बगल के पंचायत में आप जाएं तो मतलब छोटा से छोटा जगह में रोड बना हुआ है। लेकिन जो गंगौर का यह वार्ड नंबर छः का जो है पिछले 20 साल से यही स्थिति है, इस पे हम चर्चा करेंगे। और हमारे साथ जुड़ रहे हैं श्री गौरी शंकर जी सिंह जी हैं, उनसे जानते हैं जो क्यों नहीं बन रहा है, क्या करते हैं यहाँ के प्रतिनिधि, किस कार्य में लिप्त हैं जो इस रोड पे उनका ध्यान नहीं जा रहा है।
सबको सबका ध्यान है, लेकिन ये रोड का जो है किसी को जो है सो ध्यान नहीं है। वो जवाहर रोज़गार के योजना के तहत यह रोड बना हुआ था और उसके बाद जा कर के कोई गुंडा तत्व जो है सो इसको उखाड़ दिया और उसके बाद जो है सो बनने के लिए उसके बाद बनने में ऑब्जेक्शन कर दिया है। और क्या कहेंगे, इस गांव का गुंडा एलिमेंट जो है सो इस रोड को बनने के लिए नहीं देता है।
तो इसमें सबसे बड़ी समस्या आ रही है जो यहाँ के जो स्थानीय आदमी हैं वो अड़चन करते हैं और कई बात सामने आती है निकल के जो ये रोड मेरा है या किन्हीं का भी हो, तो हम आपको बता दें जो हमको वो आके ये बताए जो गंगौर का, गंगौर पंचायत के या किसी भी पंचायत के कौन से सड़क किसी के मतलब सरकारी ज़मीन पे बनी है। सभी जगह कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी का तो ज़मीन गया है। तो हमको अगर यहाँ मेरा ज़मीन नहीं जा रहा है, अगर हमारा यहाँ ज़मीन नहीं जा रहा है तो इससे पीछे जो सड़क है उसमें तो हमारी ज़मीन गई है, तो क्या उसका मुआवजा सरकार हमको दी है?
हमारा सीधा सवाल सरकार से है और सीधा सवाल हमारे प्रतिनिधि से है। आगामी चुनाव सामने है, सामने में चुनाव होना है, तो इससे काफ़ी असर पड़ने वाला है चुनाव से। और सबसे बड़ा मुद्दा इस पंचायत का अभी सबसे बड़ा मुद्दा ये है, और हम प्रयास करेंगे जो इस मुद्दा को जहाँ तक ले जा सके, मतलब जहाँ तक हमारी पहुँच हो और जहाँ तक हम ले जा सकते हैं।
रोड नहीं तो वोट नहीं है।
अब रोड नहीं तो वोट नहीं, जैसे कि हमारे गौरी शंकर जी कहते हैं, जो रोड नहीं तो हाँ, तो सबसे बड़ी समस्या है इस रोड की और इस सड़क की इस वार्ड नंबर छः में, और काफ़ी स्थिति जो है दयनीय है, ख़राब है।
वोट नहीं।
तो इस पे हम देखते हैं, मिलते हैं और अपने आला अधिकारी के पास जाते हैं, जो भी सीनियर अधिकारी, बीडीओ, सीओ, डीएम, कलेक्टर, जो भी इनमें इन्वॉल्व होते हैं, हम उनसे बात करेंगे और इस रोड पे चर्चा करेंगे। आज देखते हैं कब तक ये रोड बनती है। काफ़ी प्रयास कर चुके हैं हम। अब ऐसे अगर घी सीधी उंगली से नहीं निकलेगी तो उंगली टेढ़ी करने की ज़रूरत है और हम करेंगे। कैमरामैन अविनाश कुमार के साथ मैं सूरज कुमार झा विदा लेता हूं। फिर मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।